आप देख सकते हो मॉल्ड कैसे बनते हैं और मॉल्ड कौन सी प्रिक्रियाश से गुजरते हैं तो आपको दिखाएंगे फियोपी से बनने वाले मॉल्ड जो कुलडों के अंदर काम आते हैं तो कारिगर उसके उपर तेल का लेप लगा रहा है जिससे मॉल्ड ना चिपके तो हर मॉल्ड के अंदर हल कौपी के अंदर मॉल्ड बनाने के लिए उन पर तेल लगा जाएंगे कौपी के उपर तो आप देख रहे हैं हर कौपी के अंदर मॉल्ड मॉल्ड के अंदर तेल लग हुई है। हम उनको भी कशाने कोशिज करेए। तो अब civ की सबस्राइब क्या काम आता है, मैं आपको समझाता हूँ? यह वह वह प्रकरिया है जिस्क पर कॉलण बनाल है। मोल्ड से ही कॉलण बनता है, भी भरने का काम करता है। यह तैप देख रहे हो मोल्ड ऑ प्रिकार से फिर रहा है तो उसी के साथ एक आरड पर demos के अंदर प्योपी एस्ट्रा उसको निकाल रहा है ढूत olmasना ईकर को यह आप एक मॉल्ड को लेक्शन से ख़ानों रहा भी रंखुलन मचिवा तो हम मसीन जगः को चलाएंगे और head को फिर दुवारा set करेंगे पत्ती की साहिता से और फिर दुवारा extra जो part है प्योप का उसको निकालेंगे प्योपी का ये extra part निकालने के बाद में हम आपको set करके दिखाएंगे कि mold कैसे set होगा head के उपर तो यह precarea process अधिक समय के लिए है तो आप इसको अच्छी तरीके से देखकर आप बना सकते है तो head के उपर जो एश्ट्राप्योप को निकाल लिया गया उसके बाद अब हम इसके उपर रख रहे हैं mold को और यह जम गया यह डुगन नहीं रहा और थोड़ी सी बारी की कमी है उचा नीचा हो रहा है उसको सही करने के लिए हमें उसकी थोड़ी सी खराद करेंगे तो आप देख रहे हैं उस खराद को हम सही कर रहे हैं जिससे mold अच्छी तरीके से head को उपर बैठ जाए और फिसन ले से बचे फिर हम दुवारा head को रख रहे है head को उपर mold को रख रहे है mold को रखने के बाद में हमें थोड़ी सी कमी और दिखी है हम उसको थोड़ा साफ सुत्रा और करते हैं तो फिर से विसेश कारीगर लगए हैं और यह अच्छी तरीके साप और सुत्रा बना रहे हैं तो बनाते बनाते यहां पर कारीगर देख रहा है उच नीच का फरक है उसको